नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। भारत निर्वाचन आयोग ईसीआई ने कर्नाटक में पहली बार वोट-फ्रॉम-होम के ऑप्शन की घोषणा कर दी है। जी हां, जिसके बाद से राज्य भर में 80 से अधिक उम्र के 60,000 बुजुर्ग और विशेष रूप से दिव्यांग 15 से 20 हजार लोगों ने वोट-फ्रॉम-होम का विकल्प चुना है। बेंगलुरु में 8,500 से अधिक वरिष्ठ नागरिकों और 100 से अधिक शारीरिक अक्षमता वाले लोगों ने नामांकन किया है। हालांकि पहले तो इस पहल के प्रति मतदाताओं की प्रतिक्रिया समान थी, इसके बावजूद लक्षित जनसंख्या के 5% से भी कम लोगों ने इसका लाभ उठाया। कर्नाटक के मुख्य निर्वाचन अधिकारी मनोज कुमार मीणा ने कहा कि हम अभी भी व्यक्तिगत आकलन के बाद मतदाताओं की अंतिम संख्या पर काम कर रहे हैं। यहां तक कि रिटर्निंग अधिकारी आवेदनों का सत्यापन कर सुविधा उपलब्ध कराने का निर्णय लेंगे। पार्टियों के साथ पहले से ही सूची साझा की जा चुकी है। बता दें कि मार्च 2023 तक कर्नाटक की मतदाता सूची में 80 से 99 आयु वर्ग के 12.2 लाख लोग बुजुर्ग और 5.6 लाख लोग दिव्यांग थे। वहीं 100 साल के ऊपर 16,000 से अधिक मतदाता थे। सीईओ कर्नाटक के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि शुरुआत में योग्य मतदाताओं के लिए विकल्प अनिवार्य नहीं था। वास्तव में कई योग्य मतदाताओं ने विकल्प का लाभ उठाने से इनकार कर दिया। उन्होंने जोर देकर कहा कि वे मतदान केंद्र तक चलेगा और अपना वोट देंगे। विकल्प केवल उनके लिए है जो या तो अपने घरों तक ही सीमित है या उम्र से संबंधित बीमारियों से पीड़ित है। अधिकारियों ने बताया कि इन वोटर्स के लिए व्यवस्था की जा रही है। सीआईओ कर्नाटक के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि भौगोलिक स्थिति के आधार पर प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र में 2 से 3 सेक्टर होते हैं। वैसे ही अलग-अलग टीमें इन व्यक्तियों के घरों में बैलेट पेपर लेकर जाती हैं और उनके वोट एकत्र करेंगी। मतदान वास्तविक, अ, दिन से 5 से 6 दिन पहले होगा। इस पूरी प्रक्रिया की वीडियोग्राफी की जाएगी। उम्मीदवारों की पोलिंग एजेंटों को पहले से सूचित किया जाएगा, जिससे कि वे अधिक से अधिक पारदर्शी सुनिश्चित करने के लिए मतदान प्रक्रिया के दौरान भी मौजूद रहें। ये पहल बहुत ही अच्छी बताई जा रही है कि अब वोट-फ्रॉम-होम कर दिया गया है, जहां पर लोगों को पहले निर्भर रहना पड़ता था कि कोई उन्हें लेकर जाएगा वोट डलवाने के लिए, लेकिन अभी खुद ब खुद वो घर पे बैठकर वोट दे पाएंगे, कहीं जाने की कोई टेंशन नहीं। ऐसे में देखना ये है कि ये कितना अच्छा साबित होता है, जितना अच्छा सुनने में लग रहा है, क्या इतना अच्छा एक्सपीरियंस भी लोगों का रहता है। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें India News. धन्यवाद।